भारतिय नौसेना को मजबूत करेगा जर्मनी लिथियम बैटरी वाली पंडुबी बनेगी गेम चेंजर बंगाल की खाड़ी पर यूं होगी नजर भारतिय नौसेना अपनी ताकत पंडुब्यों के जरिये बढ़ाना चाहती है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भारतिय नौसेना का प्रोजेक्ट 75I नई पंडुब्यों को नेवी में शामिल करने से जुड़ा है इससे जुड़े टेंडर के लिए एक जर्मन कंपनी भी दावेदारी ठोक रही है जर्मनी की थिसेन क्रुप ने दो सो दो चौदा क्लास पंडुब्य की पेशकश की है उसका कहना है कि ये नेवी के लिए गेम चेंजर होगी भारतिय नौसेना अपने प्रोजेक्ट 75I के तहट 6 पंडुब्य खोज रही है इन पंडुब्यों में लिथियम आयन बैटरी के साथ फ्यूल सेल एयर इंडिपेंड़ेट प्रोपल्शन AIP तकनीक होगी जो उन्हें लंबी अवधि तक समुद्र की गहराईयों में छिपने और तेज गति से बिनी अपनी लोकेशन बताए लक्षय तक पहुँचने की क्षमता देगा भारतिय नौसेना सबसे बड़ी और सबसे तेज बनकर प्रतिसपरधा में बढ़त बनाए रखना नहीं चाहती बलकि सबसे शांत और घातक बनकर प्रतिसपरधा में बढ़त बनाए रखना चाहती है जर्मन शिप बिल्डर थिसेन क्रुप भारत का कॉंट्राक्ट लेने में सबसे आगे है उसने अपनी दोसो चौबला क्लास पंडुब्यों की पेशकश की है ये दोसो बारा सीडी पंडुब्यों के उन्नत तकनीकी पहलूँ को AIP टेकनॉलोजी से लैस करता है दोसो बारा सीडी क्लास पंडुब्यों को भारत की आवशक्ता के हिसाब से बनाया जाएगा AIP टेकनॉलोजी से जुड़े सबसे उन्नत बदलाव इसमें दिखेंगे लिथियम आयन बैटरी से यह लैस होगा इसमें एक उन्नत सेंसर और युद्ध प्रणाली होगी और इसमें स्टील्थ फीचर होगा जो इसे दुश्मन के रडार पर नहीं आने देगा नेवी के लिए होगा गेम चेंजिंग यूरेशियन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोजेक्ट 75i के TKMS प्रोग्राम हेड डॉव क्रिश्चिन फ्रोहलिंग ने कहा इसमें हमें सबसे बड़ा फाइदा हमारा अनोखा AIP समाधान है पंडुब्बी की डिजाइन अच्छी तरह से स्थापित HDW क्लास 214 से निकली है जो दुनिया की कई नौसेनाओं की सेवा में है भारतिय नौसेना की आवश्चक्ता के हिसाब से इसे बनाया जाएगा इंधन सेल आधारित AIP सिस्टम और लिथियम आयन बैटरी का संयोजन भारतिय नौसेना के लिए एक गेम चेंजिंग क्षमता लाएगा चीन की बड़ी नौसेना के मुकाबले भारतिय नौसेना को एक विश्वसनिय पंडुबी बल की जरूरत है लंबे समय तक रह सकेगी पानी के नीचे इंधन सेल AIP पंडुबी को कम गती पर लंबी दूरी तक चलने की इजाज़त देता है जबकि लिथियम आयन बैटरी इसे उसके टारगेट पर पहुँचने के लिए हाई स्पीड से चलने की इजाज़त देता है यूरोपिय देश इसका इस्तेमाल नहीं करते लेकिन जापान करता रहा है फ्रूहलिंग के मुताबिक पंडुबी लंबे समय तक पानी के नीचे रह सकेगी और हाई स्पीड से चल पाएगी जो इसे और भी घातक बनाता है उन्होंने कहा कि भारतिय नौसेना की पंडुबी पानी में रहते हुए पूरे बंगाल की खाड़ी को कवर कर सकेगी दोस्तो ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करे और वीडियो को लाइक करे और कॉमेंट करके बताए आपको वीडियो कैसी लगी घन्यवाद